Welcome to ProgrammingTree.
Hello everyone, आज हम शुरुआत करने वाले हैं हमारे अगले प्लेलिस्ट की जिसका नाम है html. जो रिसेंट Web Development का सर्वे आया था 2023 का, उसमें आप देख सकते हैं कि Web Development में जो पॉपुलर ट्रेंड में है उसमें है Node JS, React JS, Angular JS, A S P dot net Core. तो इन सब का बेस होता है HTML. HTML से Web Development की शुरुआत होती है। तो हम यहाँ पे HTML का फंडामेंटल बहुत बेसिक से शुरू करेंगे और हम एंड में एक प्रोजेक्ट बनाएंगे जिससे आपको HTML में प्रोजेक्ट कैसे बनेगा वो आपको क्लियर हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे HTML के सेशन की तरफ। HTML का लॉन्ग फॉर्म होता है हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज और इसके लिए हमें कुछ फंडामेंटल्स ऑफ वेब समझने पड़ेंगे। तो आगे बढ़ते हैं उस टॉपिक पे। इस पूरे सीरीज में, इस प्लेलिस्ट में हम कुछ चीज़ें कवर करने वाले हैं। How web works, HTML basic tags, block and inline elements का difference, semantic tags, form tags and कुछ प्रोजेक्ट पे काम करेंगे। How web works, तो इंट्रोडक्शन टू Web Development कैसे होता है, एक ओवरऑल इंटरनेट काम कैसे करता है, ये रिक्वेस्ट साइकिल कैसे होती है वो समझने की कोशिश करेंगे। मैंने मेरे लैपटॉप में ब्राउज़र ओपन किया, ब्राउज़र ओपन करके वहाँ पे डाला ProgrammingTree डॉट कॉम। तो ProgrammingTree डॉट कॉम की रिक्वेस्ट जो जाएगी, जिसको हम बोलते हैं एच टी टी पी रिक्वेस्ट, ये जाएगी डी एन एस सर्वर पे। डी एन एस सर्वर डिसाइड करता है कि क्लाउड में या फिर सेट ऑफ नेटवर्क में आपका सर्वर कहाँ रखा है, उसको डिटेक्ट करता है बेस्ड ऑन आपके डी एन एस रिक्वेस्ट पे। जैसे हमने डोमेन रिक्वेस्ट किया ProgrammingTree डॉट कॉम, तो अगेंस्ट that उसका सर्वर आइडेंटिफाई करेगा और आपकी रिक्वेस्ट उधर भेज देगा, और वो सर्वर आपकी रिक्वेस्ट रिसीव करने के बाद आपको बदले में कुछ रिस्पॉन्स देगा, जिसको हम बोलते हैं एच टी टी पी रिस्पॉन्स। तो जब कभी भी हम अपने ब्राउजर पे ProgrammingTree डॉट कॉम या फिर कोई भी वेबसाइट डालेंगे तो हमारी रिक्वेस्ट जाएगी डी एन एस पे, डी एन एस हमारे सर्वर को आइडेंटिफाई करेगा, सर्वर पे हमारी एच टी टी पी रिक्वेस्ट जाएगी जहाँ पे ProgrammingTree होस्टेड है, वो हमें बदले में कुछ रिस्पॉन्स वापस करेगा हमारे ब्राउजर को, और जो रिस्पॉन्स वापस करेगा हम उसको बोलेंगे एच टी टी पी रिस्पॉन्स, जिसमें हमें आएगा bundle of H T M L, C S S and JavaScript. तो इस तरीके से आपका पूरा राउट एग्जीक्यूट होके आपको वेब पेज दिखेंगे आपके ब्राउजर के अंदर। अब HTML है क्या? हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। जो इंटरनेट पे वेब डॉक्यूमेंट होता है या वेब पेज होता है उसको हम हाइपरटेक्स्ट डॉक्यूमेंट भी बोलते हैं। तो हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जो है HTML, it is used to create the web pages. तो वेब पेज बनाने के लिए लगने वाले लैंग्वेज को हम HTML बोलते हैं। इसमें हम कुछ बेसिक चीजें पढ़ेंगे जैसे कि tags, pair tags and unpaired tags. अब ये टैग होता क्या है वो थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। बेसिकली HTML जो है ये कुछ कीवर्ड से बना होता है, जिन कीवर्ड्स में जैसे आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे HTML, head, body, title, ये सारे टैग्स दिखाई दे रहे हैं। तो टैग होता क्या है? जब आप less than and greater than sign के बीच में कुछ स्पेशल कीवर्ड लिख देते हैं, जैसे कि HTML हो गया, हेड हो गया, टाइटल हो गया, जिनको आप less than and greater than sign के बीच में लिख देते हैं तब हम उसको बोलते हैं टैग्स।
तो टैग्स यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे, कुछ टैग्स में HTML लिखा है, किसी टैग में स्लैश HTML लिखा है, तो ये क्या डिफरेंस है वो समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये एक मार्कअप लैंग्वेज है, मतलब कहीं ना कहीं स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा टैग का, कहीं ना कहीं एंडिंग पॉइंट रहेगा, उस मार्किंग के बेस पे सारी चीज़ें चलती है। देन कम्स ये जो HTML language है ये केस इनसेंसिटिव लैंग्वेज है। केस इनसेंसिटिव लैंग्वेज का मतलब ये है कि पिछले एग्जाम्पल में मैंने HTML स्मॉल में लिखा था, इस एग्जाम्पल में मैंने HTML कैपिटल में लिखा है। इवन अगर मैंने HTML कैपिटल लेटर में लिखा है तो भी ये प्रोग्राम काम करेगा, रन करेगा एज इट इज, इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो इसीलिए HTML में आप चीज़ें कैपिटल स्मॉल लिखेंगे तो भी आपके टैग्स काम करेंगे, इसीलिए इसको केस इनसेंसिटिव लैंग्वेज भी बोला जाता है। Then comes the HTML markup language में कमेंट। तो less than exclamation sign dash dash और dash dash greater than sign के बीच में जो भी आप लिखते हो उसको बोला जाता है HTML कमेंट। आप लोगों ने बेसिक Programming Language में स्लैश स्टार स्टार स्लैश या फिर double slash as a comment देखा होगा। HTML का कमेंट का सिंटैक्स थोड़ा अलग है। तो अभी हम एक काम करते हैं, will move toward the first example of your HTML। ये जो पूरा ढांचा है इसको बनाने की कोशिश करते हैं। So what I do is I open the notepad, और नोटपैड के अंदर हम हमारा पहला कोड लिखना शुरू करते हैं, H T M L slash H T M L। यहाँ पे हम लिखते हैं हेड टैग, यहाँ पे हम लिखते हैं स्लैश हेड टैग, यहाँ पे हम लिखते हैं बॉडी, यहाँ पे हम लिखते हैं स्लैश बॉडी। अब आपके पास शायद एक क्वेश्चन आ रहा होगा, क्या मुझे नोटपैड में ही कोड लिखना है HTML का? आंसर इज नो। आप notepad, notepad plus plus, text pad, V I editor as well as अगर आप विजुअल स्टूडियो कोड यूज करना चाहते हैं वहां पे आप यूज कर सकते हो एनी एडिटर। हाँ, अगर आप विजुअल स्टूडियो कोड का इस्तेमाल करते हो तो आपके पास एक एडवांटेज है। Let me open the Visual Studio Code for you. तो विजुअल स्टूडियो कोड में अगर आप प्रोग्राम करते हो तो आपको एक एडवांटेज मिलेगा। So as soon as I create a new file in here as my first page dot H T M L, हमने फाइल सेव करी और यहाँ पे जब हम एक्सक्लेमेशन साइन देके टैब दबाते हैं तो पूरा का पूरा HTML का बॉयलर प्लेट आपके सामने आ जाता है। तो आपको यहाँ पे HTML का जो पूरा सिंटैक्स है ये यहाँ पे प्री डिफाइंड मिल जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से पूरा HTML का बॉयलर प्लेट आपको मिल जाता है। और एक एडवांटेज होता है यहाँ पे कि आपका जो ऑटो कंप्लीट फीचर है और इंटेलिसेंस है यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। मतलब अगर मैं कुछ चीज़ें लिखता हूँ तो मुझे बहुत सारे टैग्स जो है, जैसे कोई भी टैग मुझे चाहिए तो उस टैग की इंफॉर्मेशन, टैब, फिर यहाँ पे अगर इसके एट्रीब्यूट्स चाहिए तो वो सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे मिल जाएगी आसानी से। तो ये हमें एडवांटेज मिलता है अगर आप कोई आईडी यूज़ कर रहे हो विजुअल स्टूडियो कोड जैसा। बट हम इनिशियल स्टेज पे है तो हम पूरा कोड खुद से लिखने की कोशिश करेंगे ताकि हम हैंड्स ऑन हो जाएंगे HTML पे, and then we can use the boiler plate that is ready available with us. तो यहाँ पे बॉडी के अंदर भी हम कुछ चीज़ें लिखना चाहते हैं।
और फिर हेड के अंदर हम लिखते हैं title tag, title hello slash title. अब पहले तो हम इसको सेव कर लेते हैं। Let's save this code, और इस कोड को मैं सेव कर रहा हूँ my page two dot H T M L, और एक पर्टिकुलर फोल्डर में मैंने इसको सेव कर लिया। अब इसको ओपन करने के लिए आई विल ओपन, uh, ब्राउज़र, और यहाँ पे तो यहाँ पे माई पेज टू वाला जो पेज है वो ओपन करेंगे। इफ यू लुक एट, तो हमें कुछ ज़्यादा कुछ इंफॉर्मेटिव दिख नहीं रहा है यहाँ पे, सिर्फ और सिर्फ एक ब्लैंक स्लेट जैसा पूरा हमारा वेब पेज दिख रहा है, और यहाँ पे हमें टाइटल दिख रहा है वेब पेज का हेलो करके। ठीक है, now let's try to do that कि इन दो चीज़ों को हम अभी ऑपरेट कैसे करेंगे, वर्क कैसे करेंगे। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा कुछ हम अलाइन कर लेते हैं साइड में, और इसको भी यहाँ पे अलाइन कर लेते हैं, सो that हम साइड बाय साइड चेंजेस देख पाएँ। सेव करते हैं, यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, कोई भी चेंज नहीं आया, सिर्फ हमें टाइटल बार में हेलो दिख रहा है। तो यहाँ पे हमारा HTML का कोड शुरू होता है HTML टैग से। यहाँ पे हमारा HTML टैग चालू हुआ और हमारा HTML का कोड क्लोज होगा स्लैश HTML टैग से। तो HTML टैग हमारे HTML के कोड की शुरुआत होती है। HTML टैग के अंदर दो मेजर टैग्स होते हैं, एक हेड टैग जिसमें हम हेडर सेक्शन के बारे में ज़्यादातर बात करते हैं, जिसमें हम मेटा टैग, टाइटल टैग वगैरह डालते हैं। धीरे धीरे आपको समझेगा मेटा टैग का यूज़ क्या है, बट यहाँ पे फिलहाल टाइटल टैग का यूज़ आपको समझ में आ गया होगा कि टाइटल टैग में जो भी टाइटल डालते हैं वो आपके टैब, जहाँ पे भी अपना वेबसाइट खुल रही है ब्राउजर में, वहाँ पे उस टैब के ऊपर आपको आपका टाइटल दिखाई देता होगा। यहाँ पे हमने हेलो लिखा इसलिए यहाँ पे हेलो दिख रहा है, या फिर मैं यहाँ पे देता हूँ माई पेज टाइटल, तो माई पेज टाइटल सेव किया, रिफ्रेश किया, यहाँ पे माई पेज टाइटल रिप्लेस हो गया। अब बॉडी क्या होता है? बॉडी सेक्शन जो है इसके अंदर एक्चुअल आपका वेबसाइट या वेब पेज जो भी आप बनाना चाहते हो यहाँ पे बनेगा। तो ये जो व्हाइट पोर्शन आपको ब्राउजर के अंदर दिख रहा है, इस पोर्शन में जो भी आप बॉडी सेक्शन में लिखोगे वो रिफ्लेक्ट होता है। Let's try, this is test page, save, refresh, ये यहाँ पे आ गया। थोड़ा सा मैं फॉन्ट बढ़ा देता हूँ। तो this is a test page, ये आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब मैं एंटर करके अगले लाइन में लिखता हूँ हेलो, सेव करता हूँ, इधर रिफ्रेश करता हूँ, तो वो हेलो अगले लाइन में नहीं आया, जबकि मैंने यहाँ पे नोटपैड में अगले लाइन में लिखा था, लेकिन यहाँ पे सेम लाइन में ही आ गया। ऐसा क्यों होता है? Because particularly HTML tag driven है, मतलब ये टैग के बेसिस पे चलता है। अगर आपने इसको अगले लाइन पे जाने के लिए कोई टैग मेंशन नहीं की तो वो अगले लाइन पे तब तक नहीं जाएगा जब तक यहाँ पे अपने आप ऑटो वर्ड रैप नहीं होता तब तक। What does that mean अगर मेरा पैरा बहुत बड़ा है, मतलब मेरे पैराग्राफ में इतने कंटेंट्स है कि उस लाइन में नहीं आ रहे, तब वो अपने आप अगले लाइन में चले जाएंगे। Let's save this and let's refresh it. तो यहाँ से चीज़ें अपने आप अगले लाइन पे चली गई क्योंकि वहाँ पे जगह ही नहीं थी आगे डेटा डिस्प्ले करने के लिए, तो वो ऑटो रैप हो जाएगा। बट अगर आप ऐसा नोटपैड में एंटर करके कोई चीज़ें लिख रहे हो और एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो चीज़ यहाँ पे अगली लाइन में आए, ऐसा नहीं होने वाला। इसको सिर्फ और सिर्फ समझते हैं टैग्स। और अगर आपको कोई चीज़ अगले लाइन पे चाहिए एक्सक्लूसिवली तो आप उसके पहले लिख सकते हो बी आर टैग। तो बी आर टैग मतलब ब्रेक टैग होता है, उसको बी आर ऐसे भी लिखते हैं, ठीक है, ये अगले लाइन में आ गया, या फिर बी आर फॉरवर्ड स्लैश भी लिखा जाता है, ठीक है। तो one and the same thing, वो सेम तरीके से काम करता है। अब यहाँ पे ये जो टैग्स हैं हमारे सामने, HTML जो ओपन हुआ, स्लैश HTML जहाँ पे हमारा HTML क्लोज हुआ, इसके अंदर दो टैग्स हैं, हेड सेक्शन जहाँ पे हमारा हेड आया, बॉडी सेक्शन जहाँ पे हमारा एक्चुअल वेबसाइट का कंटेंट हम डालने वाले हैं वो आ गया बॉडी कंटेंट। ये जो पूरा पूरा स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, this is a basic HTML structure, कि बेसिक HTML का कोड ऐसे ही लिखा जाना चाहिए और ऐसे ही लिखा जाता है। Okay, now let's move toward the next thing. अब यहाँ पे ऐसे टैग्स जो शुरू होते हैं लेकिन उसमें फॉरवर्ड स्लैश नहीं होता, तो tags without forward slash is called as opening tag. तो जैसे HTML का ये जो टैग है जिसमें फॉरवर्ड स्लैश नहीं है उसको हम बोलेंगे ओपनिंग टैग, एंड ऐसा जो टैग जिसमें फॉरवर्ड स्लैश है उसको हम बोलेंगे closing tag. So this is opening tag and this is called as closing tag, ठीक है। अब tags which has opening as well as closing tags are called as paired on container tag. जैसे HTML tag open किया, HTML tag close किया, हेड टैग ओपन किया था हमने, हेड टैग क्लोज किया, बॉडी टैग ओपन किया था, बॉडी टैग क्लोज किया, वो सारे हो गए हमारे पेयर्ड और कंटेनर टैग। बी आर टैग में हमने ओपन किया था लेकिन बी आर टैग को अलग से क्लोज नहीं किया था, B R and slash B R अलग से दो अलग अलग टैग्स नहीं लिखे थे, ठीक है। तो उन टैग्स को बोला जाता है अनपेयर्ड और सिंगुलर टैग। तो जैसे बी आर टैग है वैसे एक और टैग होता है एच आर। एच आर में एक हॉरिजॉन्टल रूल आता है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन आती है, उसको बोलते हैं H R tag. So can see that as well. तो हम हमारे नोटपैड में जाते हैं and let's put H R in here. तो यहाँ पे एक नीचे में एच आर टैग ऐड कर देते हैं, सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं, तो यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल रूल आ जाता है, हॉरिजॉन्टल लाइन आ जाती है, जिसको हम एच आर टैग बोलते हैं। फिर आते हैं कुछ बेसिक टैग्स जो हमारे HTML के अंदर लगने वाले हैं, जैसे बोल्ड टैग है, इटैलिक टैग है, अंडरलाइन है, वगैरह वगैरह। तो let's do that, let's go to our page again and हम ये दो पेजेस में हमारा वर्क करते हैं। सो now यहाँ पे हम सारे टैग्स एक एक करके यहाँ पे अलाइन करेंगे and will see the output. मैं एक साथ सारे टैग्स यहाँ पे यूज़ करना शुरू कर देता हूँ। जैसे मैंने लिखा welcome to Programmingtree, this is first web page, ठीक है, अब मुझे वेलकम बोल्ड में लिखना है। So what I use, I use bold tag. इसके बाद मुझे टू इटैलिक में चाहिए, इटैलिक टैग। ठीक है, ProgrammingTree अंडरलाइन में चाहिए, आप यूज कर सकते हो अंडरलाइन टैग। सो ये हो गया आपके फंडामेंटल्स, तीन tag, bold, italic and underline. अगर हम इसको रिफ्रेश करते हैं तो see that welcome is displayed in bold, to in italic and you in underline. तो B stands for bold tag, I stands for italic tag, U stands for underline tag. ठीक है, इसके बाद कौन से टैग्स है और बी आर टैग, ठीक है, हमने ऑलरेडी देखा था ब्रेक, ये मुझे अगले लाइन में चाहिए तो यहाँ पे आप ब्रेक टैग लगा सकते हो। बी आर टैग जहाँ पे भी लगाओगे उससे जो चीज़ें हैं अगली लाइन पे प्रिंट हो जाएगी, like this is first page has printed on the next line. अब है next paragraph tag. Paragraph tag को पैराग्राफ ब्रेक टैग भी बोला जाता है, जिसमें जो भी चीज़ पैराग्राफ के अंदर प्रिंट होगी वो हमेशा न्यू लाइन में ही प्रिंट होती है। जैसे this is para one, save करते हैं and let's refresh, this is para one is printed on to the new line all together. और एक नया पैरा ऐड कर देते हैं यहाँ पे, एंड दिस इज पैरा टू, ये भी न्यू लाइन में प्रिंट होगा as a separate paragraph, and that is why this is called as paragraph break as well. इसको पैराग्राफ ब्रेक भी कहा जाता है, जिसमें हम पैराग्राफ प्रिंट करते हैं। हालांकि मैंने थोड़ा कंटेंट बहुत ही छोटा लिया है पैराग्राफ के हिसाब से, बट अगर आप यहाँ पे कुछ और कंटेंट भी डालते हो so you can see that, uh, that particular paragraph, ये थोड़ा सा हमने यहाँ पे और कंटेंट डाल दिया। Let's refresh and see that it, it will look something like this, है ना। पूरा एक पैराग्राफ जो है वो यहाँ पे आएगा और जो अगला पैराग्राफ है वो अगले लाइन पे प्रिंट होगा एज पर द रिक्वायरमेंट। फिर आते हैं एच वन, एच से लेके एच सिक्स टैग तक, ये भी कुछ और टैग्स हैं हमारे पास एच वन से लेके एच सिक्स तक। तो बॉडी टैग के ऊपर ही सबसे पहले मैं लिखता हूँ एच वन टैग और यहाँ पे लिखता हूँ हेलो, और फॉर your इंफॉर्मेशन मैं इसको छः बार कॉपी पेस्ट करता हूँ बिकॉज हमें एच वन से लेके एच सिक्स तक देखना है कि क्या क्या डिफरेंस आएगा हमारे टैग्स में। Let's try to see that. तो यहाँ पे हेलो जो है ये एच वन टैग है जो हाईएस्ट हेडिंग सेल है, और फिर ये हमारा एच सिक्स है जो स्मॉलेस्ट हेडिंग सेल है। तो this is how it is. Highest heading cell आता है एच वन से एंड स्मॉलेस्ट हेडिंग आता है हमारा एच सिक्स से। सो ये एच वन से लेके एच सिक्स तक हम टैग यूज कर सकते हैं। इसके बाद आपने H two S O four या फिर X square Y square maths में फिजिक्स में वगैरह प्रिंट होते हुए चीज़ें इस टाइप से देखी होगी।
तो अभी अगर मुझे x square y square print करना है, suppose if I want to print x square y square, तो ऐसा लिखेंगे तो कुछ होने वाला है नहीं। Let's save and let's refresh. यहाँ पे एच टू एस ओ फोर ये नॉर्मल लाइन में आया। मुझे एच टू एस ओ फोर में टू एंड फोर नीचे साइड में चाहिए थे as a subscript and two and two ऊपर चाहिए था यहाँ पे एज अ सुपरस्क्रिप्ट। तो सबस्क्रिप्ट एंड सुपरस्क्रिप्ट क्या करता है, यहाँ पे एक सब टैग होगा, जिस चीज़ को आपको सबस्क्रिप्ट में लिखना है उसको हम ऐसा sub and slash sub tag में डाल देते हैं, सेव करते हैं एंड रिफ्रेश करेंगे। Can see that the H two S O four में टू हमारा एज एक्सपेक्टेड आ गया। सेम मुझे फोर के साथ इफेक्ट लगाना है, तो हम फोर के पहले sub and slash sub apply करेंगे। Let's save, let's refresh. तो यहाँ पे एच टू एस ओ फोर आपको दिखाई दे रहा है। Now let's build the x square y square. यहाँ पे हमें सुपरस्क्रिप्ट वाला टैग लगाना पड़ेगा बिकॉज हमें उसको सुपरस्क्रिप्ट पोजीशन में दिखाना है। And same goes for y square के लिए जो टू बना है उसके बाजू में भी हम सब सुप टैग लगा देते हैं, सुपरस्क्रिप्ट। सो दिस तरीके से, इस तरीके से आप यहाँ पे इन टैग्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बेसिकली ये हो गया आपके fundamentals of H T M L tags. इसी पूरे सेशन को और आगे बढ़ाएंगे हम till a small project where you will come to know how to develop projects in HTML. Thank you.
Thank you for watching our video. Please like, share and subscribe our channel.